नमस्कार, जोहार, स्वागत है आप सभी का आपका अपना YouTube channel student elite पर। आज का जो क्लास है वो madhyakal me jharkhand part 4 है। madhyakal me jharkhand का हम लोगों ने पहले क्या किया है, इससे पहले आपको हम वीडियो डाल चुके हैं, 3 वीडियो madhyakal me jharkhand का बना करके, और ये चौथा वीडियो है जो कुछ बच गया था उससे रिलेटेड क्वेश्चन उसको लेकर के यहाँ पर आए हैं। तो देखिए, इससे जुड़ा जो पहला सवाल आपके सामने है वो है, प्रताप राय को संधि करने हेतु विवश करने वाले जबरदस्त खां को कितने मनसब की मनसबदारी प्रदान की गई थी? तो याद रखेंगे कि प्रताप राय को संधि करने हेतु विवश कर दिया था। किसने विवश कर दिया था? जबरदस्त खान ने। तो उसके कारण से जबरदस्त, जबरदस्त खां को 2000 रुपये की मनसब की मनसबदारी प्रदान की गई थी। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? 2000 के जो उत्तर है बी नंबर में। आगे सवाल है, प्रताप राय ने मुगल सूबेदार इतिकाद खां को संधि करने के पश्चात कितना रुपया वार्षिक मालगुजारी देना स्वीकार किया था? तो जब संधि हुआ किसके साथ? इतिकाद खां के साथ। प्रताप राय ने मुगल सूबेदार इतिकाद खां से संधि जब किया तो संधि के पश्चात उन्होंने 1 करोड़ रुपये वार्षिक सालाना मनसब की मनसबदारी देने का स्वीकार किया था, यानी कि मालगुजारी 1 करोड़ रुपया देना स्वीकार किया था। आगे सवाल है, फ्रांसीसी यात्री टेवर्नियर के अनुसार रघुनाथ शाह के राज्य पर कितनी बार मुगलों ने आक्रमण किया था? तो याद रखेंगे, मुगलों ने एक बार आक्रमण किया था फ्रांसीसी यात्री टेवर्नियर के अनुसार रघुनाथ शाह के राज्य पर। तो इसका जवाब हो जाएगा एक बार। आगे सवाल है, निम्न में से कौन सा नागवंशी राजा औरंगजेब के समकालीन था? सवाल है कौन राजा था जो औरंगजेब के समकालीन था? तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? इसका जवाब हो जाएगा रघुनाथ शाह भी औरंगजेब के समकालीन था और राम शाह भी था। तो इसका जवाब हो जाएगा दोनों, यानी कि रघुनाथ शाह और राम शाह दोनों उसके समकालीन था। आगे सवाल है, निम्न में से किस स्थान पर मुगल, मुगलों का एक टकसाल भी था? तो मुगलों का एक टकसाल था संथाल परगना क्षेत्र में, और वो जगह कौन सा था? संथाल परगना का वो क्षेत्र था, वो जगह था राजमहल, जहां पर मुगलों का एक टकसाल था। चलिए आगे सवाल की ओर बढ़ते हैं। सवाल है, कुंडा का वह कौन शासक था जिसने औरंगजेब के सूबेदार दाऊद खां से पराजित होने के बाद इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था? यानी कि सवाल पूछ रहा कुंडा का शासक, कुंडा का वह शासक कौन सा था जिन्होंने क्या किया था?
कुंडा का वह कौन शासक था जिन्होंने क्या किया था? इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था। कब? जब औरंगज़ेब के सूबेदार दाऊद खां से वो पराजित हो गया था। औरंगज़ेब के सूबेदार दाऊद खां से पराजित हो गया था तो उन्होंने क्या किया था? कुंडा का एक शासक था जिन्होंने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था, तो वो शासक का नाम था चुन राय। क्या नाम था? चुन राय। औरंगज़ेब ने इनमें से किस सूबेदार को पलामू के चेरवंशी राजा मेदिनी राय पर आक्रमण करने हेतु भेजा था? यानी कि औरंगज़ेब ने इनमें से किस सूबेदार को कहां भेजा था? पलामू के चेरो राजवंशी राजा मेदिनी राय पर आक्रमण करने हेतु भेजा था। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? तो इसका जवाब हो जाएगा दाऊद खां को भेजा था उन्होंने मेदिनी राय पर आक्रमण करने के लिए। किस मुगल शासक के शासनकाल में चेरवंशी राजा मेदिनी राय ने नागवंशी राजा रघुनाथ शाह की एक राजधानी दोईसा पर आक्रमण करके पत्थर का एक विशाल फाटक प्राप्त किया था, जिसे नागपुर दरवाजा भी कहा जाता है? तो किस मुगल काल के शासनकाल में, कौन से मुगल शासक का शासनकाल उस समय था जिस समय चेरवंशी राजा मेदिनी राय ने क्या किया था? नागवंशी राजा रघुनाथ शाह की राजधानी दोईसा पर आक्रमण किया था और वहां से पत्थर का एक विशाल फाटक प्राप्त किया था। तो उस समय मुगल शासक था औरंगज़ेब, उसका शासन चल रहा था। इनमें से किस नदी के तट पर मेदिनी राय तथा औरंगज़ेब की सेना के बीच युद्ध हुआ था, जिसमें मेदिनी राय की सेना पराजित हो गई थी? यानी औरंगज़ेब की सेना और मेदिनी राय की सेना दोनों के बीच युद्ध हुआ था, वो युद्ध हुआ था औरंगा नदी के तट पर। क्या हो जाएगा जगह इसका जवाब? औरंगा नदी। इनमें से किसने मेदिनी राय के कहने पर कुंडा के शासक चुन राय की हत्या कर दी थी? तो याद रखेंगे मेदिनी राय के कहने पर सुरवर राय ने चुन राय की हत्या कर दी थी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इसका जवाब? सुरवर राय। चलिए आगे सवाल है, दाऊद खान ने पलामू से प्राप्त सिंह द्वार, यानी कि पलामू से दाऊद खान को एक सिंह द्वार प्राप्त हुआ। तो आगे सवाल ये कहता है कि वो उस सिंह द्वार को इनमें से किस स्थान पर स्थापित किया था? तो दाऊद खान ने उसको, उस सिंह द्वार को दाऊद नगर में ले जाके स्थापित कर दिया था। आगे सवाल है, पलामू पर अधिकार करने के बाद मुगल सूबेदार दाऊद खान ने इनमें से किसे पलामू का फौजदार नियुक्त किया था? तो पलामू पर क्या किया था? अधिकार कर लिया था। किसने? मुगल सूबेदार दाऊद खान ने। और उसके बाद उन्होंने वहां पलामू का फौजदार नियुक्त किया था अलग से। तो वो किसको किया था? तो वो किया था मनकली खां को। चलिए आगे सवाल है, मुगलों से युद्ध में पराजित होने के बाद मेदिनी राय निम्न में से किस स्थान पर शरण ली थी? तब मुगलों से जब मेदिनी राय पराजित हो गया था तो वहां से भाग करके सरगुजा में जाकर के अपना जगह लिया था। कहां पर लिया था? सरगुजा में। दलेल सिंह ने अपनी राजधानी को बादम बादम से क्यों हस्तांतरित कर दिया था? यानी बड़का गांव जहां बादम हजारीबाग जो है, हजारीबाग जिला में पड़ता है बड़का गांव बादम, वहां से अपनी राजधानी को दलेल सिंह ने हस्तांतरित कर लिया। तो वहां से हस्तांतरित करके उन्होंने कहाँ ले गया था? यानी कि नहीं, ये सवाल नहीं है, इसमें सवाल यह है कि क्यों हस्तांतरित किया था। तो उन्होंने याद रखेंगे कि मैंने अभी पूछे बोला कि कहाँ ले गया था, तो याद रखेंगे उन्हें वहां से उन्होंने हस्तांतरित करके रामगढ़ अपनी राजधानी को ले गया था। और हस्तांतरण करने का जो कारण था कि वही रास्ते से जो मुस्लिम ये मुगल मुस्लिम आक्रमणकारी थे उन लोगों का रास्ता जो है वही था। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? बादम मुस्लिम आक्रमणकारियों का मार्ग पर अवस्थित था। चलिए आगे सवाल है, औरंगजेब के शासनकाल में रामगढ़ का राजा कौन था? यानी कि जब औरंगजेब का शासनकाल चल रहा था उस समय पूछता कि रामगढ़ का राजा कौन था? कौन समय? जब औरंगजेब का शासनकाल चल रहा था उस समय रामगढ़ का राजा था प्रताप सिंह। कौन था रामगढ़ का राजा? प्रताप सिंह। आगे सवाल है, दाऊद खां के पलामू अभियान की सफलता से खुश होकर मुगल बादशाह औरंगजेब ने उसे कितने रुपये इनाम स्वरूप प्रदान किया? यानी कि किसको? दाऊद खां को कितना रुपया प्रदान किया गया? तो याद रखेंगे दाऊद खां को पचास हजार रुपया प्रदान किया गया। सवाल है, रामगढ़ के शासक दलेल सिंह ने बादम, यहां पर होगा बादम, बादम से हटाकर अपनी राजधानी को किस स्थान पर हस्तांतरित कर दिया था? तो रामगढ़ के शासक जो दलेल सिंह थे उन्होंने अपनी राजधानी बादम से हटा करके रामगढ़ ले गया था। अभी मैंने पीछे वो बताया था आपको। चलिए आगे सवाल है, तत्कालीन रामगढ़ राज्य का केंदी वर्तमान झारखंड के किस जिले में अवस्थित था? तो उस समय अब चतरा में अवस्थित था और वर्तमान में चतरा भी जिला है। चलिए तो ये हो जाएगा इसका जवाब चतरा। रामगढ़ राज्य के उत्तर पूर्वी भाग में कौन सा स्थान अवस्थित था जो औरंगजेब के आक्रमण से बचा रहा? तो वो स्थान था खड़गडीहा, जो गिरिडीह में पड़ता है। इसका जवाब हो जाएगा खड़गडीहा, अभी वर्तमान गिरिडीह जिला में है।
आगे कुंडा राज्य की स्थापना औरंगज़ेब के किस अधिकारी ने की थी? तो याद रखेंगे कुंडा राज्य का स्थापना औरंगज़ेब के अधिकारी ने किया था, उस अधिकारी का नाम था राम सिंह। तो इसका जवाब क्या हो जाएगा? राम सिंह। आगे सवाल है, निम्न में से कौन सा क्षेत्र मुस्लिम आक्रमण से पूर्णतः बचा रहा था? तो याद रखेंगे वो क्षेत्र का नाम धनबाद है, जो मुस्लिम आक्रमणकारियों से पूर्ण रूप से बचा रहा, बिल्कुल बचा ही रह गया, यानी कि वो जगह धनबाद। आगे सवाल है, झारखंड में मुस्लिम प्रवेश का मार्ग प्रशस्त करने का श्रेय किसे दिया जाता है? यानी झारखंड में मुस्लिमों का मार्ग प्रशस्त किसने किया था? तो याद रखेंगे झारखंड में मुस्लिमों का मार्ग प्रशस्त करने का श्रेय शेर शाह को जाता है। सवाल है, किस चेरो राजा ने दोईसा पर आक्रमण कर उसे तहस नहस कर दिया था? यानी दोईसा को तहस करने वाले राजा, चेरो राजा का नाम क्या है? तो उस राजा का नाम है मेदिनी राय, जिन्होंने दोईसा को तहस नहस कर दिया था। मुगल काल में झारखंड को किस नाम से जाना जाता था? तो ये तो आप जान रहे हैं पहले से, तो पीछे क्लास में भी बता चुके हैं, खोखरा के नाम से जाना जाता था। इसका जवाब हो जाएगा खोखरा। तो यहाँ पर जो इससे जुड़े टॉप 24 क्वेश्चन था उसका मैंने यहाँ पे सॉल्यूशन करवा दिया है। और इस वीडियो को आप लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, और जो भी कोई क्लास करना चाहते हैं, पूरा डिटेल में पढ़ना चाहते हैं, ये तो मैंने यहाँ पर अभी एमसीक्यू करवा दिया, ये आपको एमसीक्यू बहुत फायदेमंद साबित होगा इसके लिए। और अगर आप और डिटेल से भी पढ़ना चाहते हैं तब ज़्यादा फायदेमंद होगा जब आप मेरा लाइव क्लास पूरा डिस्क्रिप्शन से, वो डिस्क्रिप्टिव पूरा डिटेल से जहाँ पढ़ाया जाता है, यानी कि आठ बजे से नौ बजे जो क्लास चलता है सुबह में, के लिए आप ज्वाइन करें। student elite जो चैनल एप्लीकेशन है, student elite को आप डाउनलोड करें प्ले स्टोर से, student elite को, और वहां से आप सब्सक्रिप्शन लें मेरे क्लास का। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू।